Hello Friends, Welcome to My Tech Support Channel Friends, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक ऐसे application के बारे में जिसकी help से आप अपने photo को resize कर सकते हो Friends, कई बार क्या होता है, हम online government का form भरते हैं तो उस time पे हमें जो photo की size चाहिए होती है, वो काफी ज़्यादा कम चाहिए होती है तो ऐसे में या तो फिर हम online website से करें या फिर हम इसे अपने Adobe Photoshop या फिर और भी किसी Photoshop से करें तो ऐसे time पे ये application आपका काफी साथ देने वाली है इस application की मदश से आप अपने हिसाब से जितना भी आपको photo की size करनी है उतनी size आप easily कर सकते हैं तो अगर आप जानना चाहते हैं ये कौन सा application है तो फिर देखना होगा इस वीडियो को आपको last tag So guys जैसे application के बारे में हम बात कर रहे थे वो application है Q Reduce Light ये एक offline application और इसकी मदश से आप किसी भी photo की size को चुट कियों में ठीक कर सकते हो से कम या जादा कर सकते हो ये application बिल्कुल secondo में आपका काम ठीक कर देगा इस application को use करने के लिए simple यहाँ पर बहुत ही basic size का interface है choose photo पे click करना होगा किसी भी photo को select करना होगा उसके बाद simple जो भी आपकी requirement है जैसे कि आपको 20KB का photo चाहिए 15KB का photo चाहिए जिस भी size का आपको photo चाहिए वो यहाँ पर आपको डालना होगा तो जैसे कि मुझे 20KB का photo चाहिए तो मैं यहाँ पर 20 type कर देता हूँ और उसके बाद simple यहाँ पर start पर click कर देता हूँ यहाँ कुछ processing में थोड़ा सा time लेगा इसमें इंटरनेट की भी ज़रुवत नहीं यह एकदम offline application है तो यहाँ कुछ time लेने के बाद यह मुझे 20KB में इस photo को करके देदेगा जबकि आप देख सकते हैं उपर की side में 2.02 MB का यह photo है तो आप देख सकते हैं यहाँ पर compressed file size 19KB देख सकते हैं यहाँ पर 19.80KB तो यहाँ कितना ज़्यादा कम इसका size इसने कर दिया है जबकि इसकी quality भी कोई ज़्यादा खराब नहीं हुई है quality भी बिल्कुल ठीक है तो इस तरह से आप अपने photo को आराम से resize कर सकते हो और उसे उसके बाद government job के form में या फिर और भी काफी सारे form आते हैं जिसमें भी size की requirement होती तो उसके हिसाब से यहाँ से आप size में convert करके photo को लगा सकते हो I hope यह video आपको पसंद आया होगा अगर आपको हमारा video पसंद आता है तो please video को like और share करें न्यू वीडियो के लिए आप हमारे चैनल को subscribe करें साथ ही साथ bell icon को दबाएं जिससे की new video को notification आप तक पहुंचते रहें तो मिलते हैं कि नेक्ट वीडियो में तब तक के लिए Thank you friends